नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अर्पिता और आप देख रहे हैं P.O. भारत देखे बिहार के रुपावली उप्चुनाव का मामला इतना दिल्चस्प हो गया है कि माना ये जा रहा है कि जिसने रुपावली का उप्चुनाव जित लिया उसी धे बिहार विधान सभाथ चुना अनक रियाक्शन दिया और अब बीमा भारती गदगद हो चुकी है। से लगातार विधाया का बनती आ रही है रुपावली से और अभी सांसत बनने की ख्वाहिश हुई थी तो उन्होंने यहां से इस्तीफा दिया था और उसके बाद चुनार लड़ने पहुच गई थी पूनिया लोग सभा में और किसके खिला पपू यादाओ के खिला पर तो क दिख रहा है वो सचाई तो बिलकुल नहीं है इसे ही कहते हैं राजनीती का खेल आज पपू यादाओ ने बीमा भारती को जिस तरीके से समर्थन दिया है उससे एक बात तो बिलकुल साफ हो चुकी है कि रुपावली का उपचुनाव जितवा कर पपू यादाओ यादाओ ने चली थी और बीमा भारती को रातो रात टिकट दिया था और पपू यादाओ फूट फूट कर रोय थे और बार बार लालू यादाओ से कह रहे थे कि मुझे भी अपना बेटा ही समझे टिकट मुझे दीजिये लेकिन उसके बावजूद लालू यादाओ और तेजस्वी यादाओ ने एक नहीं सुनी थी पपू यादाओ की लेकिन पपू यादाओ एक बार में ही मान गया बीमा भारती एक रोज पहुचती हैं गुलदस्ता लेकर पपू यादाओ के सामने भाया भाया कहती हैं उसके बाद कहा ये जा रहा है कि तेजस्वी और पप्पु यादव मान चाते हैं तो पहली तस्वीर में ये दिख रहा है कि पप्पु यादव मान चुके हैं तेजस्वी यादव से लेकिन अब लिंक के ये जोड़ा जा रहा है कि रुपावली के उप्चुनाव में जो कुछ भी परिडाम होगा क्या बिहार विधान सवाचुनाव में उसका सिधा आसर पड़ेगा थोड़ा यहां का पहले गड़ित आपको समझाते हैं देखिए रुपावली में एंडिये के उम्मीदवार कलाधर मंडल है नितीश कुमार पूरी ताकत लगाए हुए है कि यहां से अबकी बार बीमा भारती को नहीं जीतने देना है और कलाधर मंडल के जीत सुनिशित करनी है लेसी सिंग भी दौर लगा रही है बीजेपी के तमाम बड़े नेता भी प्रचार प्रसार कर रही है दूसरी तरफ है शंकर सिंग निर्दली उमीदवार है कुछ लोग ये भी मान रहे थे कि बीमा भारती और कलाधर मंडल की लड़ाई में अब की बार शंकर सिंग बाजी मार सकते हैं अब पिछले कल तक यहीं चर्चाए हो रही थी लेकिन पप्पू यादो की एंट्री के बाद और पप्पू यादो के मान मनवल के बाद जिस तरह से पप्पू यादो ने पूरी तरह से समर्थन दे दिया है अब शंकर सिंग के लिए राहें बड़ी मुश्किल नजर आती हैं यानि यहां भी त्रशंकों मामला हो चुका है और जो एक तरफा जीत शंकर सिंग की लोग कह रहे थे अब वो एक तरफा जीत तो बिलकुल नहीं दिख रही है और आसार बीमा भारती के जीतने के दिख रहे हैं खेर तेरा जुलाई को यहां का परेडाम सामने आ कि यहां जीत किसकी हुई लेकिन इस उप चुनाओं की जीत हार से बिहार विधान सभा चुनाओं कितना प्रभावित हो रहा है और कैसे यहां से आगी की राजनीती तैह हो रही है जरा क्रम मार समझिएगा तेजस्वी यादव इस बार के लोग सभा चुनाओं में जिस तरीके से डटे रहे उन्होंने 200-200 से ज़्यादा रैलियां की और सारा दारों मदार अपने कंधों पर समखाल रखा लेकिन उसके बावजूद कहीं न कहीं राजत वो मुकाम हासल नहीं कर पाए जिसका दावा हर्मंच से तेजस्वी यादव कर रहे थे अब तेजस्वी यादव थोड़े दबाव में आ चुके हैं और उन्हें आप त्यार करना है 2025 के लिए अपना बेड़ा और उस बेड़े में वो पपू यादव को भी चाहते हैं लेकिन पपू यादव भी कमर कर चुके हैं बदल शिक究 pro 225 क दिनों ही पपू यादो बार बार कह रहे हैं कि मैं पूर्निया के लिए हूँ और ना सिर्फ पूर्निया बल्की जो सीमाँचल के चार जिले हैं, पपू यादो वहां एक अपना अलग प्रभाव छोड़ना चाहते हैं, यानि हो ना हो राज़त से आने वाले समय मे सिमांचल की ज़्यादा से ज़्यादा सीटे कॉंग्रेस को दिल्वानी होंगी तो आगे पप्पू यादाओ ही आएंगे आपको याद होगा कि 2020 के विधान सबाद चुनाओ में राजद और कॉंग्रेस में जब सीटों का बटवारा हुआ था तो कॉंग्रेस ने मन माफिक सीटे तो ले ली लेकिन चुनाओ बुरी तरह से हार गई इसके बाद तेजस्वी यादाओ ने तै कर लिया था कि अब वो कॉंग्रेस के बहकावे में नहीं आएगी और वही करेगी जो उसको करना है लेकिन देखिए दो हजार चौबिस आते आते चीज़ें फिरते बदल गए अब तेजस्वी यादाओ कॉंग्रेस के आगे भले ना जुकें लेकिन उन्हें पपू यादाओ की बात तो मानने ही पड़ेगे अब पपू यादाओ भी कॉंग्रिस के नेता है आज रुपावली के उन्चुना में पपू यादाओ ने तेजस्वी की बात मान ली है बीमा भार्ति को समर्थन दे दिया है तो हजार पच्जीस के बिहार विधान सबहाच चनाओ में पपू यादाओ तेजस्वी से इसके लिए अपनी बात मनवाएंगे यानि ज्यादा से ज्यादा विधान सभा सीटे दिलवाने का काम करेंगे ये हो गई पहली बात अब ज़रा दूसरी बात पर गौर कीजिए इस बार देखा जा रहा है कि समराट चौधरी चिराख पास्मार नितीश कुमार जिससे बड़ 24 लोग सभा का चुनाओ प्रणाम कुछ अलग ही होता अब तेजस्वी यादाओ जिस तरीके से अपने पिता का सपना पूरा करने की कोशिश कर रही है मतलब की मुख्यमंत्री बनने की जो ख्वाहिश जो मुख्यमंत्री बनने का सपना लालू यादाओ का था कि उनका यादाओ की बाते उन्हें अच्छी लगने लगी हैं वो पपू यादाओ के सामने रुपावली के उचुनाओं में इसलिए जुके हैं समर्थन उनसे इसलिए मांगा है क्योंकि उन्हें पता है कि आज अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो कल के लिए यानि 2025 के बिहार विधान तेजस्वी यादाओ को था या है उनको भी चेतावनी तेजस्वी यादाओ दे चुके हैं अब जरा गौर कीजिएगा कि आने वाले वक्त में जरूर तेजस्वी यादाओ ऐसे बड़े कई समझोते कर सकते हैं अब उन समझोतों से क्या असर होगा क्या राजत को फायदा ह यह बड़ी दिल्चस्प बात होगी लेकिन हमेशा सीधे बांस की तरह खड़े रहने वाले तेजस्वी यादव में थोड़ा लचिलापन आने लग किया है और उसका पहला नजारा विहार के रुपावले उप्चुना में दिखने लगा है अगर कुछ इस तरीके की राजनीत की तेजस्वी यादव करते रहेंगे तो निशित रूप से 2025 में बड़ा खेल कर सकते हैं राजत को बड़ी जीत भी दिलवा सकते हैं चैनल पर खबर देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार